नमस्कार बच्चों, व्याकरण में हम पढ़ रहे थे वर्ण और वर्णमाला। तो जैसे मैंने आपको बताया कि भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं और वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। उसके बाद मैंने बताया कि वर्णों को दो भागों में बांटा गया है, एक स्वर और एक व्यंजन। स्वर हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे व्यंजन। व्यंजन जिस प्रकार से आप देख रहे हैं किताब में लिखे हुए, क से लेके ह तक सभी व्यंजनों के नीचे हल चिन्ह का प्रयोग हुआ है। क से लेके ह तक सभी व्यंजनों के नीचे हल चिन्ह का प्रयोग हुआ है। इसका मतलब ये सभी व्यंजन स्वर रहित हैं, इनमें स्वर नहीं जुड़ा हुआ है। अस्वर के मिलने से इनका रूप बदल जाता है। जब हम इन व्यंजनों के साथ अ को अस्वर को जोड़ेंगे तो इनका रूप बदल करके कुछ इस प्रकार से हो जाता है। जैसे क जमा अ जोड़ा तो बना क, इसका उच्चारण भी बदल जाएगा। च जमा अ च, म जमा अ म, स जमा अ स। अर्थात हम कह सकते हैं कि व्यंजनों का उच्चारण स्वर के बिना नहीं हो सकता है। तो जानते हैं इसकी परिभाषा। परिभाषा है, जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, वे व्यंजन कहलाते हैं। यह थी व्याकरण की परिभाषा। अब हम क से लेके और ह तक सभी व्यंजन स्वर के अस्वर के साथ उनका उच्चारण किया जाता है। उसके बाद कुछ और स्वर हैं और व्यंजन हैं, जैसे ड, ढ का प्रयोग व्यंजनों की तरह किया जाता है। इनमें कोई शब्द शुरू नहीं होता, यानी कि ड और ढ से कोई भी शब्द शुरू नहीं होता है। ये हमेशा शब्द के बीच या अंत में आते हैं। उदाहरण के लिए देखते हैं, जैसे गड़गड़, पहाड़ी, बूढ़ा और पढ़ाई। इसी प्रकार से ज और फ का प्रयोग उर्दू तथा अंग्रेजी भाषा के लिए लिए कि, कुछ शब्दों में किया जाता है। उदाहरण के लिए जमाना, मजाक, सफेद, काफी और फोटो। जैसे अब अगला है क्ष, त्र, ज और श्र संयुक्त व्यंजन है। ये दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं। बच्चों मैं आपको बता दूं ये किन किन से दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं। क्ष, क्ष, अक्ष, क जमा क्ष, क्ष बनता है, त जमा र त्र बनता है और ज जमा या ज बनता है और श जमा र श्र बनता है। तो इस प्रकार से ये संयुक्त व्यंजन है, क्योंकि ये दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बने होते हैं। तो बच्चों, ये मैंने आपको बताया बाकी बचे हुए व्यंजनों के बारे में। अब हम पढ़ेंगे आगे स्वरों की मात्राएँ। अ को छोड़कर सभी स्वर व्यंजन के साथ मात्रा रूप में प्रयोग किए जाते हैं। जैसे व्यंजन है र, स्वर है अ। अब अ की तो कोई मात्रा नहीं है तो मात्रा के साथ व्यंजन बना र जमा अ बराबर र। इस पर कोई मात्रा नहीं लगेगी क्योंकि इसके साथ अ जुड़ा हुआ है और अ की कोई मात्रा नहीं होती है। तो ये बिना मात्रा का शब्द बना आपका र थ रथ। अगला है क, और क के साथ हमने आ स्वर को जोड़ा तो ये बना का। ये बनेगा का। क जमा आ करेंगे, ये आ की मात्रा जोड़ेंगे तो ये का बन जाएगा। क जमा आ का। का न, कान। ब ब में हमने छोटी ई को जोड़ेंगे, छोटी ई की मात्रा, और उस हर स्वर की अ को छोड़ करके बाकी सभी स्वरों की मात्राएँ होती हैं। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर स्वर लिखे हैं और यहाँ पर स्वरों स्वरों की मात्राएँ लिखी हुई हैं। तो जब हम ब ख में बड़ी ई जोड़ेंगे तो ये खी बन जाएगा और खी से हम कोई भी शब्द बना सकते हैं, खीर। जैसे हमने बनाया यहाँ खीर, ख जमा ई खी खी से बना खीर। इस प्रकार से आप व्यंजन व्यंजन और उनके साथ स्वर जोड़ करके आप स्वर की मात्रा को जोड़ करके एक नया शब्द बना सकते हैं। तो आप इसको अभ्यास के लिए अपनी बुक में अच्छे से देखेंगे। आगे हम देखेंगे वर्ण विच्छेद। वर्ण विच्छेद का मतलब होता है अलग करना। वर्णों को अलग अलग करना ही वर्ण विच्छेद कहलाता है। वर्ण विच्छेद में शब्द के वर्णों को अलग अलग करके लिखा जाता है। जैसे शब्द है माला, म पे बड़ी आ की मात्रा है तो उसको हम अलग कर देंगे। म जमा आ, ल पे भी आ की मात्रा है, अलग कर देंगे तो ल जमा आ। इस प्रकार से हमने माला शब्द से जो शब्द में जो स्वर और व्यंजन जुड़े हुए थे उनको अलग अलग कर दिया। इसी प्रकार टहनी, टहनी में भी हमने क्या किया, ट जमा अ, ह जमा अ और न जमा ई, टहनी, स्वर और व्यंजन अलग अलग कर दिए शब्द से। तो ये हो गया वर्ण विच्छेद। जानते हैं इसकी परिभाषा? किसी शब्द के वर्णों को अलग अलग करना वर्ण विच्छेद कहलाता है। तो बच्चों, ये था आपका पाठ दो। चलिए जानते हैं इसके अभ्यास के बारे में भी आपको मैं बता देती बच्चों, इसमें अभ्यास में पहला प्रश्न है, अनुस्वार या अनुनासिका लगाकर शब्द पूरे करो। मैंने आपको पाठ में पढ़ाया था कि अनुस्वार अंक की मात्रा को अनुस्वार कहते हैं और चंद्रबिंदु जो बनता है उसको अनुनासिका कहते हैं। अब यहाँ पर तो मैंने लगा रखा है सब में, आपको भी अपनी बुक में इसको फिल करना है। इस तरह से अनुस्वार किस शब्द में अनुस्वार का प्रयोग होगा और किस शब्द में अनुनासिका का प्रयोग होगा, ये आपने अपने विवेक से इसको भरना है। यदि आपको समझना है तो आप पिछली वाली वीडियो देख सकते हैं।
अगला प्रश्न है बच्चों, दिए गए शब्दों का वर्ण विच्छेद कीजिए। जैसे मैंने अभी आपको माला का बताया था वर्ण विच्छेद करके, ऐसे ही यहाँ पर माता लिखा है। तो देखिए म वर्ण व्यंजन है और म व्यंजन पे बड़े आ की मात्रा लगी हुई है। वैसे ही त व्यंजन पे बड़े आ की मात्रा लगी हुई है। तो आपने म को अलग कर दिया, म, उसके नीचे आपने व्यंजन के नीचे हलंत लगाएँगे, जमा आ, त, ता पे किसकी मात्रा है? आ की, तो आ की मात्रा लिख देंगे, त जमा आ, माता, ये क्या बन गया? माता। इस प्रकार से आपको, जिस प्रकार से मैंने सभी व्यंजन व्यंजन के साथ से स्वर को अलग कर रखा है, स्वर और व्यंजनों को अलग अलग किया हुआ है, उसी प्रकार से आपको भी इसको अपनी बुक में अलग अलग करना है, यानी कि वर्ण विच्छेद करना है। तो सभी बच्चे अपनी बुक में इस काम को करेंगे। प्रश्न नंबर तीन है, सही शब्द से वाक्य पूरे करो। यहाँ पर बच्चों फिल इन द ब्लैंक्स हैं और साइड में आपको ऑप्शन दिए हुए हैं दो। आपने इन दोनों में से एक छांट करके यहाँ पर लिखना है, आपको फिल इन द ब्लैंक्स में यहाँ भरना है। तो मैं पढ़ देती हूँ इसको। निश्चित क्रम में लिखे वर्णों के समूह को डैश कहते हैं। अब वर्णमाला कहते हैं या भाषा कहते हैं, आपको राइट आंसर लिखना है। ज और डैश वर्णों का प्रयोग व्यंजनों की तरह किया जाता है। यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं आपको फ या फिर अ। भाषा की सबसे छोटी इकाई डैश कहलाती है, वर्ण या व्याकरण। किसी शब्द के वर्णों को अलग अलग करना डैश कहलाता है। क्या कहलाता है? वर्ण विच्छेद या वर्ण। जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है वे डैश कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? स्वर या व्यंजन। आपको दोनों में से राइट आंसर चुनकर यहाँ लिखना है। अतः च है, अतः शब्द में डैश लगा है। बच्चों क्या लगा है? अनुस्वार लगा है अतः शब्द में या विसर्ग लगा है? देखिए ये है अतः शब्द, इसमें क्या लगा है? अनुस्वार या विसर्ग। मैंने आपको समझाया है अनुस्वार कौन सा होता है और विसर्ग कौन सा होता है। तो आपको इस दोनों में से राइट आंसर यहाँ लिखना है। तो बच्चों ये है आपका होम। सभी बच्चे काम अपनी किताब में पूरा करेंगे और जिन बच्चों के पास किताब नहीं है तो बुक काउंटर खुला हुआ है, आप लोग किताबें ले सकते हैं। और अगर बुक नहीं है आपके पास तो आप अपनी नोटबुक में भी ये काम पूरा कर सकते हैं। धन्यवाद।